ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर km Sinha और मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए हम समझते हैं कल पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस कैसा बीतेगा मेष से लेकर मीन लग्न वाले जातकों का। और सबसे पहले कल के प्रश्न को जो आपने पूछा हुआ है, आपकी जानकारी के लिए ज्योतिष के जो हम लोग प्रश्न लेते हैं उनको हम स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो प्रश्न है, व्यूअर्स जानना चाहते हैं कि काल सर्प दोष क्या होता है। कुंडली में काल सर्प दोष आपने कई बार सुना होगा, हो सकता है आपकी भी कुंडली में काल सर्प दोष हो। तो प्रश्न आप लोगों का ये है कि काल सर्प दोष को हम पहचानते कैसे हैं? तो देखिए, बहुत सिंपल तरीका है। आपको क्या करना है, राहु कुंडली में जहां दिखाई दे और केतु दोनों को एक वर्चुअल लाइन से मिला दीजिए। मतलब राहु और केतु हमेशा एक सौ अस्सी अंश पर होते हैं। जिस भाव में राहु होगा उससे सातवें भाव में केतु होगा। तो राहु और केतु को मिला देने पर अगर सारे ग्रह राहु केतु एक्सिस के लेफ्ट या राइट साइड में आ जाए, यानी एक ही तरफ आ जाए, तो ऐसे कंडीशन में हम लोग कहते हैं काल सर्प दोष है। ये लेफ्ट राइट हो सकता है, ये टॉप बॉटम हो सकता है, ये डायगोनली हो सकता है। तो किसी भी तरीके से एक साइड अगर सारे ग्रह उपस्थित हो जाए तो उसको काल सर्प दोष कहते हैं। काल सर्प दोष बारह टाइप के होते हैं, क्योंकि राहु केतु का जो कॉम्बिनेशन है बारह घर में बारह तरीके का हो सकता है। तो इसमें बहुत टाइप के काल सर्प दोष होते हैं। अभी उस पर हम लोग विस्तृत यहाँ पर डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो कुछ महत्वपूर्ण काल सर्प दोष होते हैं उसमें कुलिक होता है, पद्म होता है, इसके बाद अनंत काल सर्प योग होता है, कुलिक साल काल सर्प योग होता है, वासुकी होता है, उसके बाद पद्म काल सर्प योग होता है, शंखपाल नाम का काल सर्प दोष होता है, और और बात करें तक्षक, कर, कारकोटक, शंखचूर्ण, घातक, विषधर, शेषनाग, ऐसे बारह टाइप के काल सर्प दोष होते हैं। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, जो इनके नाम होते हैं वो अनंत काल सर्प योग, कुलिक, वासुकी, शंखपाल, पद्म, महापद्म, कारकोटक, तक्षक, शंखचूर्ण, घातक, विषधर, शेषनाग। टोटल मिलाकर बारह टाइप के कालसर्प दोष होते हैं। तो इन बारह टाइप के जो कालसर्प दोष होते हैं उनका प्रभाव आप अलग वीडियो में देखिएगा। लेकिन कालसर्प दोष होने का मतलब है कि आपके जो प्लैनेट हैं वो बैलेंस नहीं है। अगर प्लैनेट बैलेंस नहीं है तो आपको कुछ ना कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ता है, इसलिए इसको योग नहीं कहते हैं, दोष कहते हैं। सामान्यतः जिसकी कुंडली में कालसर्प दोष होता है उनके उनको बहुत सारी परेशानियों के बाद ही सफलता मिलती है। लेकिन कालसर्प दोष हमेशा खराब हो ऐसा नहीं देखा गया। कालसर्प दोष कई बार अच्छे परिणाम भी देता है, लेकिन सामान्यतः कहा जाए तो इसको हम लोग दोष कहते हैं, ये योग नहीं है। अब हम दूसरा प्रश्न आपका लेते हैं जो आप पूछते हैं। तो आज का जो स्पेशल है उसमें कुंडली मिलान क्यों किया जाता है और कुंडली मिलान करते समय किस बात का सबसे ज़्यादा महत्व दिया जाता है। देखिए, कुंडली मिलान करते समय हम लोग बहुत सारी बातों को देखते हैं कि मांगलिक है या नहीं है, अष्टकूट, दशकूट सभी प्रकार के गुण देखते हैं, छत्तीस में कितने मिनिमम गुण मिलने चाहिए। इसके अलावा भकुट, नाड़ी और गण, इन तीन का जो मिलान हो, होना चाहिए वो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। जहाँ पर गण आपके कॉम्पेटिबिलिटी को बताता है, भ्रकुट आपके लव रोमांस को बताता है और नाड़ी आपके स्वास्थ्य को बताता है। तो ये जो तीन पार्ट जो मैंने बताया कुंडली मिलान में, ये सर्वाधिक इम्पॉर्टेंट होते हैं, चाहे वो अष्टकूट में काउंट कीजिए चाहे दशकूट में काउंट कीजिए, लेकिन इम्पॉर्टेंट ये तीन गुण ऐसे हैं जो मिलने ही चाहिए। इसीलिए सर्वाधिक अष्टकूट में इनको पॉइंट दिए गए हैं। गण के लिए छः अधिकतम पॉइंट है, भकुट के लिए सात और नाड़ी के लिए आठ गुण दिया गया है। तो विवाह के बाद आपकी ये सोच एक जैसी रहेगी कि नहीं रहेगी, विवाह के बाद आपके पास आपके लव रोमांस बने रहेंगे कि नहीं बने रहेंगे, विवाह के बाद जो है आपकी संतान होगी, स्वास्थ्य में तो कोई परेशानी नहीं होगी। इसलिए हम लोग इन मिलान को करते हैं और कुंडली मिलान करना बहुत ज़रूरी है। कुंडली मिलान करके अगर आप विवाह करते हैं, गुण अगर मैच होते हैं, तो आप ये मान के चलिए वैवाहिक जीवन जो है सुखप्रद होता है, क्योंकि कॉम्पेटिबिलिटी मैच हो जाती है। और कुंडली मिलान करके ही विवाह करना चाहिए। इसके बाद हम लोग बात करेंगे कल पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस जो है वो कैसा बीतेगा और इसका जो दैनिक पंचांग है उसको देखते हैं। कल भाद्रपद शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि रहेगी और ये तिथि छह बजकर बारह मिनट रात संध्या काल तक रहेगी, उसके बाद त्रयोदशी रहेगी। श्रवण नक्षत्र में चंद्रमा का गोचर छह बजकर उनचास मिनट संध्या काल तक रहेगा, उसके बाद धनिष्ठा में चंद्रमा चले जाएंगे। अतिगंड योग तीन बजकर तेरह मिनट दोपहर तक, उसके बाद सुकर्मा योग का निर्माण होगा।
बव करण सात बजकर इकतीस मिनट प्रातः काल तक, उसके बाद बालव करण छह बजकर बारह मिनट संध्या काल तक रहेगा। कौलव करण चार बजकर पैंतालीस मिनट प्रातः काल तक फिर प्रारंभ हो जाएगा। राहु काल कल चार बज के पचपन मिनट संध्या काल से लेकर छह बजकर छब्बीस मिनट तक रहेंगे। कल का जो दिशा शूल बनता है वो पश्चिम है। चंद्रमा पाँच बजकर चौवालीस मिनट प्रातः काल तक मकर राशि के उपरांत कुंभ राशि में गोचर करेंगे। तो आइए समझते हैं प्रत्येक लग्न पर इसका क्या प्रभाव होता है। प्रारंभ करते हैं मेष लग्न से। देखिए, कल के दिन आपके स्वास्थ्य की जो स्थिति रहेगी वो सामान्य रहेगी। आप स्वास्थ्य को लेकर जो है अपनी जीवन शैली में सुधार भी करने का प्रयास करेंगे। बच्चों के साथ खुशहाल आप रहेंगे और अच्छे पल कल बिता पाएंगे। व्यापारिक निर्णय लेते समय आपको कल के दिन सतर्क रहना चाहिए। संतान के मामले में सुखद स्थिति बनी रहेगी। आर्थिक स्थिति में बचत और निवेश की योजना पर आपको ध्यान देना चाहिए। वाहन चलाते समय पूरी सावधानी आपको बरतनी चाहिए। सामाजिक गतिविधियों में सक्रियता आपकी बढ़ेगी। धार्मिक स्थलों की यात्रा से मानसिक शांति आपको मिलेगी। कल उन्यासी प्रतिशत तक का समय आपके पक्ष में रहेगा। कल का शुभ अंक आठ और शुभ रंग भूरा बनता है। उपाय के लिए मंगल का जो बीज मंत्र है उसका अगर आप जाप कीजिए, दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। वृषभ लग्न की बात करते हैं। कल स्वास्थ्य में सुधार और ऊर्जा में वृद्धि होगी। पारिवारिक समारोह में भाग लेने से रिश्तों में मधुरता आएगी। योजना बनाकर कार्य करें और प्रोफेशनल अवसरों का आपको लाभ उठाना चाहिए। व्यापारिक समझदारी के लिए व्यापारिक समझदारी के साथ बेहतर संवाद यानी कम्युनिकेशन अच्छा रखें। दाम्पत्य जीवन में समझदारी और सहयोग आपका बढ़ेगा। दीर्घकालीन वित्तीय सुरक्षाओं के लिए योजना भी आप कल बना पाएंगे। संपत्ति के मामले में विवादों से सतर्क रहिएगा और कल दुर्घटना होने के चांसेस भी वृषभ लग्न में बनते हैं। अस्सी प्रतिशत तक का समय आपके पक्ष में रहेगा। कल का शुभ अंक दो, शुभ रंग गहरा है। उपाय के लिए कल के दिन गौ माता की सेवा कीजिए, दिन आपका अच्छा बीतेगा। अब हम मिथुन लग्न की बात करते हैं। देखिए, स्वास्थ्य में सामान्य रूप से सुधार होगा। परिवार के सदस्यों का आपको सहयोग मिलेगा। करियर में नए अवसर आपको मिलेंगे। व्यापार में जो स्थिति रहेगी वो आपकी अच्छी बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान भी आप करेंगे।
संतान की खुशियां और चिंताओं को समझने की आप कल कोशिश करेंगे। अनावश्यक खर्चों से आपको बचना चाहिए और वाहन चलाते समय पूरी सतर्कता भी बरतनी चाहिए। समाज में आपकी स्थिति मजबूत होगी। बयासी प्रतिशत तक का समय आपके कल पक्ष में रहने वाला है। कल का शुभ अंक छह और शुभ रंग हरा बन रहा है। कल के दिन में ओम गंग गणपते नमः मंत्र का अगर आप जाप करते हैं तो दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। कर्क लगन की बात करते हैं। देखिए, कल परिवार में सुख और शांति का माहौल बना रहेगा। शिक्षा के क्षेत्र में नए अवसर आपके सामने आ सकते हैं। व्यापार में सकारात्मक स्थिति आपकी बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन में समझदारी और सहयोग आपका बढ़ेगा। सामाजिक कार्य में शामिल होने से संबंधों में सुधार होगा। संतान के विवाह की योजना बनाने का कल सही समय है। संतान की पढ़ाई और विकास में आपकी जो सहभागिता है यानी भूमिका है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आर्थिक स्थिति में सुधार के संकेत भी दिखाई दे रहे हैं। पचहत्तर प्रतिशत का समय आपके पक्ष में रहेगा। कल का शुभ अंक चार और शुभ रंग क्रीम बनता है। उपाय के लिए ओम नमः शिवाय पंचाक्षर मंत्र का जाप कीजिए, दिन अच्छा बीतेगा। सिंह लग्न की बात करते हैं। देखिए, स्वास्थ्य में कुछ उतार चढ़ाव कल के दिन पारिवारिक जीवन में सामंजस्य और समर्थन की भावना रहेगी। शिक्षा के क्षेत्र में आपकी जो मेहनत है वो लक्ष्यों को प्राप्त करने में आप सहायक होंगे। व्यापार में लाभ की संभावना भी पूरी तरीके से दिख रही है। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी। आर्थिक स्थिति स्थिर रहने वाली है। संपत्ति के लेन देन में सावधानी आपको बरतना चाहिए और सामाजिक कार्यों में शामिल होने से नए रिश्ते भी आपके बन सकते हैं। शेयर बाजार में निवेश करते समय आपको सावधानी बरतना चाहिए। अठहत्तर प्रतिशत तक का समय आपके पक्ष में रहेगा। कल का शुभ अंक पाँच और शुभ रंग पीला बनता है। उपाय के लिए गुड़ और मसूर की दाल का अगर दान कीजिए, दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। कन्या लग्न की बात करते हैं। देखिए, कल के दिन स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। पारिवारिक मामलों में समझदारी और धैर्य से आपको कल के दिन काम लेना चाहिए। शिक्षा क्षेत्र में अच्छा परिणाम मिलने की पूरी संभावना दिखाई दे रही है। व्यापार में स्थिरता और वृद्धि के संकेत भी दिख रहे हैं। दाम्पत्य जीवन में रिश्ते और भी ज़्यादा मजबूत होंगे। पैसे की बचत और विनेश निवेश की सही योजना आप बनाएंगे। संपत्ति से जुड़े हुए कानूनी मुद्दों में सही निर्णय ले पाइएगा। समाज में आपकी छवि सकारात्मक बनेगी। पूजा और ध्यान से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। छियासी प्रतिशत तक यानी छियासी परसेंट तक आपका समय आपके पक्ष में कल रहने वाला है। कल का जो शुभ अंक है वो तीन और शुभ रंग लाल बनता है। उपाय के लिए बुध का बीज मंत्र का अगर आप जाप करते हैं, दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। तुला लग्न की बात करते हैं।
देखिए, कल के दिन थकावट और कमजोरी महसूस कर सकते हैं। पारिवारिक मुद्दों को हल निकालने में आपका प्रयास जो रहेगा उसमें आप सफल रहेंगे और प्रोफेशनल लाइफ में और सुधार होने की संभावना दिख रही है। वित्तीय ट्रांजैक्शन करते समय आपको बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना चाहिए। दाम्पत्य जीवन में सामंजस्य आपका बढ़ेगा। किसी महत्वपूर्ण निर्णय में संतान की राय को भी आप शामिल कीजिए। आर्थिक स्थिति में सुधार के संकेत दिख रहे हैं। शेयर बाजार में निवेश करते समय अनुभवी सलाहकार से आपको परामर्श लेना चाहिए। वाहन चलाते समय पूरी सतर्कता बरतिए। सतहत्तर प्रतिशत तक का समय आपके पक्ष में रहेगा। कल का शुभ अंक सात और शुभ रंग फिरोजी बन रहा है। उपाय के लिए कल के दिन गाय को चने का दाल अगर खिलाते हैं या गौ माता की सेवा करते हैं तो आपका दिन अच्छा बीतेगा। वृश्चिक लगन की बात करते हैं। देखिए, कल सिरदर्द या थकावट हो सकती है। परिवार के सदस्यों की भावनाओं का आप सम्मान करेंगे। करियर में नई जिम्मेदारियां या पदोन्नति के अवसर भी आपको प्राप्त हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में प्रेम और समझदारी का माहौल रहेगा और संतान के विवाह में सकारात्मक परिणाम भी आपको कल के दिन मिलने वाले हैं। वित्तीय निर्णय लेने से पहले आपको बड़ों की सलाह अवश्य ले लेना चाहिए। सामाजिक कार्यों में आपका योगदान जो रहेगा सराहनीय रहेगा। धार्मिक गतिविधियों में रुचि आपकी बढ़ेगी। कल बयासी प्रतिशत तक का दिन आपके पक्ष में रहेगा। कल का शुभ अंक आठ और शुभ रंग नारंगी बनता है। कल उपाय के लिए हनुमान जी को सिंदूर अर्पित कीजिए, दिन आपका अच्छा बीतेगा। अगले लग्न की बात करते हैं, धनु लग्न। देखिए, स्वास्थ्य समस्याओं में कल सुधार होगा। परिवार में सामंजस्यपूर्ण माहौल बना रहेगा। शिक्षा के क्षेत्र में भी सफलता अच्छी रहेगी। व्यापार में वृद्धि और लाभ की संभावना बन रही है। दाम्पत्य जीवन में एक दूसरे के प्रति समर्पण की भावना भी रहेगी। आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा और कल के दिन केवल एक ही बात का ध्यान दीजिएगा कि अनावश्यक खर्च ना हो, इससे बचने का प्रयास कीजिएगा। और वाहन चलाते समय बेहद सावधानी बरतिए, नहीं तो चोट चपेट लग सकता है। कल का दिन अट्ठासी प्रतिशत तक आपके फेवर में रहेगा। कल का शुभ अंक नौ और शुभ रंग गुलाबी बनता है। उपाय के लिए भगवान विष्णु की आप आराधना कीजिए, दिन आपका अच्छा ही बीतेगा। इसके बाद हम मकर लगन की बात करते हैं।
देखिए, कल के दिन परिवार के सदस्यों के साथ किसी बात को लेकर मतभेद हो सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में नए कौशल और ज्ञान आप अर्जित कर पाइएगा। व्यापार में स्थिरता बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन में आपसी समझ से छोटी मोटी समस्याओं को आप दूर कर पाइएगा। संतान के मामले में शुभ संकेत आपको मिल सकते हैं। व्यय को नियंत्रित करने का आपको प्रयास करना चाहिए। संपत्ति से जुड़े हुए मामलों में स्थिरता बनी रहेगी। सामाजिक जीवन में सक्रियता आपकी बढ़ेगी। दिन जो रहेगा अठहत्तर प्रतिशत तक आपके पक्ष में रहेगा। कल का शुभ अंक दो और शुभ रंग बैंगनी बन रहा है। कल के दिन शनि स्तोत्र का अगर आप पाठ करते हैं तो दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। कुंभ लग्न के लिए कल का दिन कैसा बीतेगा, आइए समझते हैं। देखिए, कल मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य में सुधार होगा। पारिवारिक जीवन में सुख शांति बनी रहेगी और प्रोफेशनल लाइफ में भी स्पष्ट रूप से आप काम को करेंगे। व्यापार में वृद्धि होगी। दाम्पत्य जीवन में खुशहाली रहेगी। प्रेम प्रसंग के मामलों में भी सफलता मिलेगी। संतान के भविष्य में भी आप सफल रहिएगा। बजट और खर्चों पर कल के दिन नियंत्रण बनाए रखना चाहिए और वाहन चलाते समय सावधानी बरतिएगा। सामाजिक रिश्ते आपके जो हैं मजबूत होंगे। चौरासी प्रतिशत तक का समय आपके फेवर में रहने वाला है। कल का जो शुभ अंक है वो नौ और शुभ अंक शुभ रंग भूरा बनता है। उपाय के लिए उड़द की दाल का दान कीजिए, आपके लिए दिन अच्छा रहेगा। अब हम अंतिम लग्न मीन लग्न के लिए कल का दिन कैसा होगा, आइए समझते हैं। देखिए, कल के दिन स्वास्थ्य में सुधार होगा। शिक्षा क्षेत्र में सफलता मिलने की संभावना है और करियर के क्षेत्र में उन्नति होगी। व्यापार में जोखिम भरे का निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए। दाम्पत्य जीवन में सामंजस्य बनाए रखिएगा। संतान के जीवन में सकारात्मक बदलाव संभव है। वाहन चलाते समय आपको भी सावधानी बरतना चाहिए। धार्मिक अनुष्ठानों में कल भाग लेने का मौका भी मिल सकता है। अठहत्तर प्रतिशत तक का समय आपके पक्ष में रहेगा। कल का शुभ अंक चार और शुभ रंग गहरा पीला बनता है। उपाय के लिए पीपल के वृक्ष में जल अगर आप अर्पित करेंगे, दिन आपके फेवर में रहेगा। तो ये था पूरा मेष से लेकर मीन लग्न वाले जातकों के लिए कल पंद्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस कैसा बीतेगा। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर km sinha. ओम नमः शिवाय।